Narayan Narayan and hi I am Seema. And आज जो है वो शेड्यूल के हिसाब से आज हमारी maths की क्लास है तो आज मैं maths की क्लास का सेकंड टॉपिक करवाऊंगी आपको Square and Square Roots। ठीक है? तो ये जो टॉपिक है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा नंबर सिस्टम फर्स्ट चैप्टर जो वो कंप्लीट हो चुका है, उसके मैंने army स्टूडेंट्स से रिलेटेड जितने भी टॉपिक थे, जो भी क्वेश्चंस आने वाले थे वो मैंने सारे कवर अप करवा दिए। मैं और भी क्वेश्चंस करवा दूंगी। अभी जो है आज हम जो हमारा सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे Square and Square Roots। ये जो है वो हर एग्ज़ाम हो चाहे क्लासेस, कोई भी टेंथ क्लास हो, नाइन्थ क्लास क्लास हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है? तो army स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए भी ये जो टॉपिक है वो उतना ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं Square और Square Roots जो है वो आपको करवाऊंगी। ठीक है? तो ये आज हम हमारे सेकंड चैप्टर जो है Square Square Root करेंगे, जो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और उससे पहले प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए, बिकॉज आपके बेनिफिट से, आपके प्यार से ही हम भी आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है? तो और आपकी अपनी स्टडी कंटिन्यू रखने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना होगा। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट बात कि हमारी क्लास का मोटिव क्या है, हमारी क्लास का मोटिव है आपके कंसेप्ट्स को क्लियर करना। ठीक है? हमारा सबसे मेन टॉपिक ये है। तो आज हम हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं Square and Square Roots। Square and Square Roots, देखो Square क्या होता है आपका वर्ग। वर्ग क्या होता है? वर्ग का मतलब होता है Square. किसी भी संख्या को, कोई भी संख्या उसको अपनी ही संख्या से मल्टीप्लाई करना। जैसे दो का बोला तो दो को दो बार मल्टीप्लाई करना, तीन को अपनी ही संख्या से उतनी बार मल्टीप्लाई करना, नो, ये आपका हो गया Square. अगर आपको बोले चार का Square root क्या है, तो Square root हो गया आपका दो, क्योंकि ये दो का Square चार है, चार इसका Square root क्या हो गया दो। तो आपको मैं ये आज दोनों चीज़ें निकालनी बताऊंगी, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात राइट डाउन कीजिए आप। उससे पहले इंपॉर्टेंट बात देखो, आपको पता है आप वन की Square जानते हैं वन, टू की Square फोर होती है, थ्री की Square नाइन होती है, फोर की Square आपके सिक्सटीन होती है, फाइव की Square आपके ट्वेंटी फाइव होती है, सिक्स की Square आपके थर्टी सिक्स होती है, सेवन की Square आपके फोर्टी नाइन होती है, और एट की Square आपके, एट की Square क्या होती है सिक्सटी फोर होती है, और नाइन की Square आपको पता है एटी वन होती है। अब आपको इसमें कोई भी यूनिट डिजिट एक चार नौ छः पाँच इसके अलावा कोई दिख रही है? नहीं दिख रही ना। अगर आपके कोई भी वर्ग संख्या होगी, कोई भी संख्या का आपको Square पूछा जाएगा, तो जो आप वर्ग संख्या निकालेंगे उस वर्ग संख्या का जो यूनिट डिजिट है वो आपका एक, चार, पाँच, छः, नौ, इसके अलावा नहीं होगा, ठीक है, और जीरो, इसके अलावा नहीं होगा। तो आपकी कोई भी संख्या का यूनिट डिजिट जो है वो दो, तीन, सात और आठ, ये नहीं होगा आपका। दो, तीन, सात, आठ आपका किसी भी संख्या का आप स्क्वायर निकालोगे उसका यूनिट डिजिट नहीं होगा, ये आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। समझ में आई ये बात? अब एक अगली बात, एक नेक्स्ट चीज मैं आपको बता रही हूँ। देखो एक टेबल बनाइए यहाँ पे, संख्या का यूनिट डिजिट और वर्ग संख्या का यूनिट डिजिट, ठीक है, संख्या का यूनिट डिजिट और वर्ग संख्या का यूनिट डिजिट। अब देखो आपकी कोई भी संख्या यदि एक और नौ होगी तो उसका जो वर्ग संख्या का यूनिट डिजिट है वो क्या होगा, एक की स्क्वायर एक और नौ की स्क्वायर भी एक, ठीक है, नम नम इक्यासी, तो उसका एक ही आएगा। अगर आपकी कोई संख्या दो और आपको दो और आठ का यदि आपको स्क्वायर पूछा जाएगा तो उसका यूनिट डिजिट हमेशा आपका चार होगा, दो दूनी चार, आठ आठ चौसठ। अगर आपको तीन और सात का यूनिट डिजिट पूछा जाए वर्ग संख्या का, तो तीन और सात का यूनिट डिजिट हमेशा आपका नौ होगा। अगर आपको छः और चार का पूछा जाए तो आपका हमेशा छः होगा, और यदि पाँच का तो पाँच ही होगा। तो ये चीज़ आप याद कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यदि आपकी कोई भी संख्या का यूनिट डिजिट एक और नौ है तो एक होगा, दो और आठ है तो उसकी वर्ग संख्या का यूनिट डिजिट चार होगा, तीन और सात है तो नौ होगा, छः और चार है तो छः होगा, पाँच है तो पाँच होगा, ठीक है। अब देखो, अब हम नेक्स्ट हमारी चलते हैं आज के टॉपिक पे। अब आज का टॉपिक हमारा स्क्वायर। तो स्क्वायर का आप फॉर्मूला लिख लीजिए, मैं आपको कैसे निकालना बताऊंगी। जैसे आपके एक संख्या है सिक्सटी फोर, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इकाई अंक का स्क्वायर, सबसे पहला स्टेप इकाई अंक का स्क्वायर, फिर दहाई अंक इकाई अंक इंटू टू, ठीक है, सेकंड स्टेप आपका हो जाएगा दहाई इकाई इंटू टू, और थर्ड स्टेप हो जाएगा आपका दहाई अंक का स्क्वायर, और इसको आप क्या कर दोगे, प्लस कर दोगे इसको तीनों को, तो आपका स्क्वायर आ जाएगा। मैं इसी ट्रिक से आपको सारे स्क्वायर निकालना बताऊंगी, ठीक है, मैं आपको और कोई ट्रिक नहीं बताऊंगी, एक ही ट्रिक से मैं सारे निकालने बताऊंगी। बट उससे पहले मैं आपको फाइव की जो डिजिट होती है ना उसका निकालना बता दूं, उसका एक अलग ट्रिक है जो आपको बिल्कुल ईजी है। जैसे पंद्रह का बोला आपको, तो हमेशा जो यूनिट डिजिट है इसका स्क्वायर लिख दो, और वन है ना इसको एक बढ़ा के मल्टीप्लाई कर दो, एक दूनी दो। अगर आपको पच्चीस का स्क्वायर पूछा तो आप क्या करोगे, पाँच का स्क्वायर कर दो, पाँच पाँच पच्चीस, और दो को इसमें एक बढ़ा के लिख दो, तीन से मल्टीप्लाई कर दो, छः। अगर आपको पूछा पैंतालीस का तो आप पाँचू पाँचू पच्चीस और चार को एक बढ़ा के मल्टीप्लाई कर दो उससे अगली संख्या से, चार पाँचू बीस।
तो ये आपका हो गया पंद्रह का। अगर पाँच की डिजिट का कोई भी आपसे Square पूछा जाता है तो आप इस तरह से मल्टीप्लाई करके इस तरह से सोल्व कर लेना, ठीक है। अब हम हमारे हम अब हम बताते हैं बाकी के। अब क्या बताते हैं, बाकी के जो Square हैं वो निकालने बताती हूँ मैं आपको। जैसे देखो एक संख्या ले ली आपने फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स का Square निकालना है तो हमारे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग सबसे पहले इकाई अंक का Square, तो इकाई अंक क्या हो गया, छक्कम छक्कम छत्तीस, इस छत्तीस को लिख लिया। फिर आपका क्या था, दहाई अंक इकाई अंक इंटू टू, छः चौके चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस, ऐसे लिखते जाओ एक एक संख्या छोड़ के। फिर आपके दहाई अंक का Square, दहाई अंक का Square चार चौके सोलह। अब इनको प्लस कर दो, छः आठ नौ दस ग्यारह, छः चार दस एक ग्यारह और दो, ये आपका आ गया इक्कीस सोलह। कोई डाउट आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा अगर कोई डाउट हो तो, अगर आपको रोंग लगे तो, ठीक है। अभी सेकंड, सेकंड हम लेते हैं सिक्सटी नाइन। देखो यूनिट डिजिट का Square, इकाई अंक का Square नम नम इक्यासी, फिर छः दहाई अंक इकाई अंक और दो, छः निम चौवन और चौवन दूनी छः निम चौवन और चौवन दूनी एक सौ आठ, वन जीरो एट। अब देखो दहाई अंक का Square, छः की Square छक्कम छक्कम छत्तीस। अब देखो वन आठ आठ सोलह, छः और एक सात और तीन और एक चार, सैंतालीस इकसठ, ठीक है। अब देखो अगली संख्या लेते हैं। अगली संख्या हमारी एटी नाइन की Square, एटी सेवन की लेते हैं, ठीक है। एटी सेवन की तो हमारा इकाई अंक का Square कितना हो जाएगा, सातु सातु उनचास। अब दहाई अंक इकाई अंक और इंटू टू, आठू सातु छप्पन, छप्पन दूनी एक सौ बारह, वन वन टू। अब देखो दहाई अंक का Square आठू आठू चौसठ, ये देखो नौ चार दो छः, चार और एक पाँच, छः और एक सात, ये आपका आंसर कितना आ गया, पिचहत्तर उनहत्तर, ठीक है, सेवेंटी फाइव सिक्सटी नाइन। ये आपने Square निकालना सीख लिया। अब आप एक चीज़ बोलोगे, इसका स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा बिकॉज ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब आपने एक ये चीज़ तो सीख ली, अब आप बोलोगे कि मैडम आपने दो डिजिट का तो निकालना सिखा दिया, अगर हमारे थ्री डिजिट का Square पूछ ले तो हम कैसे निकालेंगे। तो देखो थ्री डिजिट का भी बताती हूँ मैं आपको। ये आपके वन ट्वेंटी थ्री है, आप इसमें क्या करोगे, ये तो आपका इकाई अंक है ही, इन दोनों को आप अपना दहाई अंक मान लोगे, बस इसमें इतना सा काम करना है, सेम फॉर्मूला लगाना है। अब देखो थ्री की Square नाइन, वैसे ही करेंगे, दहाई का अंक बारह, इकाई का अंक तीन और दो, तो बारह तीन छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, इसको ऐसे लिख लिया। फिर आपके बारह की Square, बारह की Square तो आपको याद ही होगी एक सौ चौवालीस। अब इसको ऐड कर लीजिए, नौ दो, सात और चार, ग्यारह, चार और एक पाँच, ये आ जाएगा पंद्रह हज़ार एक सौ उनतीस। ठीक है, अभी देखो एक संख्या और लेते हैं, देखो वन थर्टी फोर, तीन डिजिट का बता रही हूँ ये। अब देखो इकाई अंक का स्क्वायर, इकाई अंक का स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा सिक्सटीन। अब देखो तेरह दहाई अंक इंटू तेरह इंटू चार इंटू दो, तो तेरह चौके बावन, बावन दूनी एक सौ चार, यहाँ पे आ जाएगा आपका एक सौ चार। अब तेरह की स्क्वायर, तेरह की स्क्वायर क्या होती है वन सिक्स नाइन, छः चार और एक पाँच, नौ छः और एक सात, और ये आ जाएगा आपका सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन। समझ में आ रहा है? कोई डाउट? अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं आपकी डाउट जो है वो सोल्व कर दूंगी। ठीक है, आई होप आपको समझ आ रहा होगा। ये बहुत वैल्यूएबल टॉपिक है आप लोगों के लिए एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर टॉपिक में ये चीज़ आपके आगे घातांक आएगी, उसमें भी काम आएगा, तो ये जो है वो हर टॉपिक में आपके काम आएगा और आपको अगर पता होगा तो आप दो मिनट में क्वेश्चन को सोल्व कर दोगे। ठीक है, so army students please focus करिएगा। ठीक है, अब देखो मैंने आपको स्क्वायर निकालना बता दिया, अब आपको स्क्वायर रूट, जो स्क्वायर निकालना बताया है उसका स्क्वायर रूट निकालना अब कैसे निकालेंगे वो बताएंगे आपको। ठीक है, स्क्वायर समझ में आ गया, वर्ग निकालना हो गया, अब वर्गमूल बताएंगे। देखो वर्गमूल कैसे निकालेंगे, एक संख्या लेते हैं जैसे बावन इकतालीस। अब देखो ये कौन सी वर्ग संख्या का एक, एक जो है वो कोई भी वर्ग संख्या का यूनिट डिजिट है, किस किस संख्या का हो सकता है ये एक, कौन सी संख्या का स्क्वायर निकालते हैं तो हो सकता है एक का हो सकता है और नौ का हो सकता है, एक की स्क्वायर एक और नौ नौ इक्यासी हो सकता है। इस दो को छोड़ दो, अब इन दो को ले लो। देखो सिक्सटी टू जो है वो किन दो संख्या के बीच की स्क्वायर है, फोर्टी नाइन और सिक्सटी फोर। फोर्टी नाइन तो सेवन की और सिक्सटी फोर हो जाएगी आपके एट की। ठीक है, हमेशा जो है ये सेवन, हमेशा जो छोटा वाला होता है वो आगे लेते हैं, छोटा वाला आगे आपके सेवन, छोटा वाला क्या हो गया हमेशा आगे आएगा। अब आपको ये बताना है कि आपके आगे वाली संख्या जो है वो वन आएगी नाइन आएगी, ये डाउट है। अब इसके लिए आप आगे चलते हैं, इसके लिए आप इन दोनों का इन दोनों का डिफरेंस फाइंड आउट करोगे हमेशा। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, सॉरी दो का, सिक्सटी फोर में से बासठ गया दो, और इन दोनों का कितना है, बारह में से नौ गया तीन, पाँच में से एक गया चार गया एक। ठीक है, ये कितने का आ गया तेरह। तो हमेशा जो कम डिफरेंस होगा ना उस संख्या की तरफ जाओगे, तो दो का कम डिफरेंस है, कम डिफरेंस ज्यादा वाली का है, मतलब आप ज्यादा वाली की तरफ जाओगे नौ वाली की तरफ, तो आपका इसका स्क्वायर रूट क्या हो गया, वर्गमूल क्या हो गया आपका सेवेंटी नाइन। ये सेवेंटी नाइन की स्क्वायर और इसका रूट क्या है सेवेंटी नाइन। ठीक है, अभी हम हमारी नेक्स्ट संख्या पे चलते हैं। नेक्स्ट संख्या है हमारी छियानवे जीरो चार, ठीक है। अब देखो चार किस किस संख्या में आता है, दो में और आठ में, ठीक है। इन दोनों को छोड़ दो, अब इन दोनों को ले लो। अब छियानवे जो है वो किन दो संख्या का Square है, किन दो के बीच में आता है, एट्टी वन और हंड्रेड। एट्टी वन नौ का और ये दस का। अब नौ तो आ ही जाएगा, आपको पता है छोटी वाली तो हमेशा आती है। इन दोनों का डिफरेंस ले लो। अब इसका चार और इसका छः में से एक गया पाँच, नौ में से आठ गया एक, पंद्रह। तो कम डिफरेंस किसका है, ज़्यादा वाली का। तो ये किसकी तरफ जाएगा, ज़्यादा वाली की तरफ। तो ये आपका आंसर हो जाएगा नाइन्टी एट। I hope आपको समझ आ रहा होगा। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो नेक्स्ट संख्या हो गई हमारी अट्ठारह हजार चार सौ छियानवे। अब देखो छः किस किस में आएगा, छः चार में और छः में। इन दोनों को छोड़ दो, अब इसको ले लो, ठीक है। इन दोनों को छोड़ दो और अब इसको ले लो। तो 184 आपके किन दो संख्या का Square होगा, किसके बीच में आएगा, 169 और 196। ये तेरह का और ये चौदह का, ठीक है। किस किस का, तेरह का और चौदह का। तो आपके थर्टीन तो आएगा ही। अब ये इन दोनों का डिफरेंस लेंगे हम। डिफरेंस छः में से चार गया दो, नौ में से आठ गया एक, ये बारह आ गया और ये कितना हो गया, चौदह में से नौ गया पाँच, और चौदह में से नौ गया पाँच, सात में से छः गया एक, ठीक है। ये आपके पंद्रह और ये आपके बारह, ठीक है। तो आपका डिफरेंस कम कहाँ पे है, बारह वाला। तो ये कहाँ पे जाएगा, ज़्यादा वाली संख्या की तरफ जाएगा, छः की तरफ। ये आ गया एक सौ छत्तीस का Square आपका। ये एक सौ छत्तीस का Square है, इसका रूट क्या है, एक सौ छत्तीस। मैं एक ही TRICK से आपको दोनों चीज़ें समझा रही हूँ। एक ही TRICK मैंने Square की बताई आपको, एक ही मैंने Square root की बताई है, ताकि ज़्यादा उसमें कंफ्यूज ना हो। अब देखो एक संख्या और लेते हैं, एक संख्या फाइव सेवन सेवन सिक्स, ठीक है, फाइव सेवन सेवन सिक्स लेते हैं। अब देखो छः किस किस में आता है, या, या तो चार में और या छः में, ठीक है, चार में या छः में, इसको छोड़ दिया। अब फिफ्टी सेवन ले लो, फिफ्टी सेवन किन दोनों के बीच में आता है, फिफ्टी सेवन आता है आपके फिफ्टी सेवन फोर्टी नाइन और सिक्सटी फोर, ये आपका सात का और ये आपके आठ का, ठीक है। तो यहाँ पे सात तो आ ही जाएगा। अब इनका डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं। सत्तावन में से फोर्टी नाइन गए, कितने बचे, एट, और ये इनका डिफरेंस कितना होगा, सात, कितना होगा, सात। तो ये किसकी तरफ जाएगा, ज़्यादा वाली की तरफ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स, ठीक है। लास्ट एक और लेते हैं, मतलब लास्ट एक और लेते हैं, एक संख्या और लेते हैं, फाइव वन एट फोर, ठीक है। अब देखो चार किस किस में आएगा, या तो दो में और या आठ में। इन दोनों को छोड़ दो, फिफ्टी वन को ले लो। फिफ्टी वन किन दो बीच की मतलब डिजिट की स्क्वायर है, हो सकती है किन दो स्क्वायर के बीच की है, फोर्टी नाइन और सिक्सटी फोर, ठीक है। फोर्टी नाइन सेवन की और ये एट की, तो सेवन तो हो ही जाएगा आपका। अब इन दोनों का डिफरेंस कितना है, दो का, और इन दोनों का डिफरेंस कितना है, ज़्यादा। चार में से एक गया तीन, छः में से पाँच गया एक, तो ये किसकी तरफ जाएगा, छोटी वाली की तरफ, क्योंकि इसका झुकाव किसकी तरफ है, कम डिफरेंस किसका है, छोटी वाली की तरफ, तो ये आपका आ जाएगा सेवेंटी टू, ठीक है। सारे आपने स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। एंड जो ये है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, इसलिए मैंने आपको सारा क्लियर किया है स्क्वायर एंड Square root. इसके क्वेश्चंस भी लेके आऊँगी कि किस टाइप के आपके क्वेश्चंस आएंगे। आज मैंने सिर्फ आपको स्क्वायर और Square root निकालना सिखाया है, वो भी बिल्कुल शॉर्ट TRICK से, एक ही TRICK से मैंने आपको निकालना सिखाया है ताकि आप कंफ्यूज ना हो और आप जो है वो अपना क्वेश्चंस आराम से कर दो, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ वीडियो को वॉच कीजिए, तभी आपको बेनिफिट होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, ठीक है। And thank you so much for watching my video.